उत्यप्रदेश के मंजनपुर के पूरव गाउं में 31 जुलाई को विकासकारियों की जाच करने गई उप मुख्या पशो चिकित सदिकारी डॉक्टर सीमा का आरोप है कि गाउं में उन्हें प्यास लगने पर पानी नहीं देया गया जब पार्णी देने के लिए ग्रामीन आगे आये तो उन्हें आखों के इशारों से मना कर दिया गया मौके पर मौझूब गिराम विकास अधिकारी रवीदत मिश्रावा बीडी सी सदस्या ओम परखास्तिवारी ने बोतल गंदी होने का हवाला देकर उन्हें पानी नहीं पलाया सुनिए क्या कहना है पिडित अधिकारी डॉक्टर सीमा का अरोप लगाशर के गलत माम लोगों को पसा दिया है जी मैं चौतिस साल से नौकरी में हूँ और मुझे पता है मैं बहुत सारे गाओं के लखनों में भी जब पोस्टिट थी इलाबाद में भी पोस्टिट थी मैं काफी गाओं में गुप्रामन कर चुकी हूं जांचे जां गूंचे ज Yak 표 में किसी के का स्टिए पूछती हूँ हुआ किसी के बारे में बात कर थी हूं कास की और मुझे तो सिफ ग्रामवेकास अधिकारी और जो बिटीशी है महरे जी अब है मुर्वी दत्मिश्र कम आंब्या जी ड्रामवेकास अधिकारी और जो थीवारी substant Max दूर जो बात कही गई मुझे उस पर प्रॉब्लम है प्रदान तो बैठे थे मेरा मतलब यह था कि इंसानियत उनके अंदर नहीं थी क्या प्रदानों के अंदर तीन प्रदान बैठे हैं जो हमारे सरकारी करमचारी हैं और सरकारी करमचारी की कोई कास्ट नहीं होती तो मेरे लिए पानी बॉटल जूटी हो जाएगी गंदी फेकनी पड़ेगी यह बोलना ओवियसली तकलीव दे था बहुत तकलीव दे था मेरा अक्मान था अज़ वह बात कर रहे हैं कि इस मुकदमे को वापस लिया जाए उन्होंने आज कुछने पूछने लिए उन्होंने पूलाया था और मुझे डियम साब की जब अलरड़ी मेरा पहल पे बहुत रिश्वास है उन्होंने कहा है कि मैं इसको strict action लूँगा जो भी ऐसी कारवे उसक टीम गटित कर दिये तो मुझे नहीं लगता कि जो मैं कह चुकी कल तक वो मेरा सच है और इस सच को कहां तक क्या न्याय मिलेगा यह मुझे देखना वाकि है आपके सामने भी आएगा डियेम साब कर मुझे नहरोसा है तो वहीं इस मामले में विदाय का कहना है कि महिला दली त अगा रही है वो सही बैठते हैं या नहीं एस्पीन नाइन्यूज रूम ख्रीपोर्ट